तो आईए आगे का एजेंडा शुरू करते हैं और अभी की बड़ी ख़वर जम्मू कश्मीर से आ रही है जम्मू कश्मीर में तीन जगह पर एंकाउंटर की सूचना है जम्मू कश्मीर में तीन एंकाउंटर तीन आतंग की धेर किये गए हैं कुपवाडा के माचिल और क्या आप अभी भी मादा पिता बनने का सपना देख रहे हैं अब ओलो फ़र्जिलिटी के साथ अपनी मादा पिता बनने का सपना पूरा करें मुफ्त परामर्श के लिए सुरक्षा बलो ने घुसपैट की कोशिश नाकाम कर दी है राज़ारी में भी आतंकियों के साथ एंकाउंटर जम्मू कश्मीर में तीन जगह पर एंकाउंटर चल रहा है जम्मू कश्मीर से अभी कि ये बड़ी खबर आ रही है आपको बता दें इन एंकाउंटर्स में तीन आतंक वादियों को धेर भी कर दिया गया है तुरक्षा बलो ने घुसपैट की कोशिश को नाकाम किया है और तीन देश्चत गर्दों को धेर कर दिया गया राज़ारी से भी सूचना मिल रही है कि आतंकियों के साथ मुटभेड जारी है राज़ारी में दो से तीन आतंकी चीपे हो सकते हैं इस तरह की आशंका है एक और बड़ी ख़बर आपको बता दें जम्मू कश्मीर से ही ये ख़बर है एक बार फिर से वहाँ पर कुपवाड़ा में एंकाउंटर और उससे जुड़ी एक बड़ी ख़बर अभी एक बड़ा अपडेट आप तक हम पहुचा दें जरसल कुपवाड़ा एंकाउंटर पर जो एहम ख़बर आ रही है जम्मू कश्मीर में तीन जगों पर घुसपैट की जो कोशिश की गई थी उसे एक तरीके से नाकाम कर दिया गया है तंगधार सेक्टर में भी एक आतंकी मारा गया माचिल और तंगधार में सर्च खेर रखा है हमारे साथ हमारे दो सायोगी इस वक्त जुर चुके हैं आसिफ गुरेशी आपको नजर आ रहे हैं श्री नगर से और जम्मू से अजय बाचलू हमारे साथ मौचूद हैं आसिफ आपके पास क्या और जानकारी है इन मुटबेट यह जो मुटबेट जारी है उ वो अलग-अलग जगूं से तकरीबन छे गुसपैटियों की दो टीम्स ने गुसपैट करने की कोशिश की पहले गुसपैट की कोशिश जो हुई थी वो तंगडार के कुशाल पोस्ट के आसपास के वाले इलाके में खराब मुसम का फाइदा उठा कर की गई थी जिसको सु परकशाबलों का ये कहना है कि कम से कम एक गुसपैटियों को तो मार गिरा गया है लेकिन अभी भी इस इस इलाके में दो मिलिटेंट्स के होने की खबर है तो इसलिए ऑपरेशन जो है वो लगातार जारी है जबकि दूसरा जो गुसपैट की कोशिश हुई थी वो जो थी वो मत्सिल सेक्टर के कुमकारी इलाके में हुई थी कुमकारी पोस्ट के पास हुई थी जिसमें सेना ने अब तक दो गुसपैटियों को मार गिराया है और यहां पर भी चुकि पूरा पहाड़ी इलाका है तकरीबन दसजार फीट से ज्यादा उंचाई वाला इलाका है जंगल का इलाका है और खराब मोसम के चलते जो हैं दिक्कतों का सामना है लेकिन उसके बावजूद भी सुरक्षाबलों का ये कहना है कि दो अलग-अलग गुसपैटियों को विफल किया गया है तीम गुसपैटियों के राजवरी में भी एंकाउंटर की सूचना है खवास एलाके में आतंक्यों के साथ एंकाउंटर दो से तीन आतंक्यों के च्छिपे होने की ख़बर मिल रही है अपको बतादें कि आतंक्यों ने रात भर रुक रुक कर फाइरिंग की है सुवे छे बजे से फाइरिंग बंध है सुरक्षा बल पूरे इलाके में सर्च ओपरेशन चला रहे हैं दो से तीन आतंक्तियों के यहां पर छीपे होने की खबर मिल रही है आजाए बाचलू के पास चलते हैं आजाए इस बावत आपको क्या और पता चल पा करती गई है तो इसी संदर्ब में कल शाम करीब साड़े नो बजे सुरक्षा बलू को यह सुस्ता मिली थी कि रजोरी के तीन से चार इलाकों में संदिग्द देखे गए हैं जिसके बाद वहां इन चार इलाकों में अलग-अलग सर्च ओपरेशन चलाए गए अब करीब पूरे खेडी मोहला इलाके को जो है वो सुरक्षा बलू ने गेर लिया रात बर जो है दोनों तरफ से रुक रुक के फाइरिंग होती रही लेकिन सुबा छे बजे के बाद से फाइरिंग बिल्कुल बंद है और अब उस इलाके में अडिशनल टूप्स और बेजदी गई ह और पूरे इलाके को नकेवल घेर लिया गया है बलकि वहां पर व्यापक सर्च ऑप्रेशन चलाया जा रहा है ताकि जो दो से तीन आतंक की जिनके छुपे होने की खबर यहां से सुरक्षा बलू को मिली है उनको न्यूट्रिलाइज किया जाए उनको अपने अंजाम तक प और शुक्रिया